Good morning students, today we will read our next lesson and discuss about it. इसका जो विशे है, टोपिक की थीम है, किस पर लिखा गया है? वो है belief and superstitions. belief होता है विश्वास, भरोसा. और superstition होता है अंद विश्वास. विश्वास, भरोसा किसी चीज़ का या किसी व्यक्ति का करना. और उसी तरह superstition, किसी व्यक्ति या वस्तो पर बिना देखे, आंखें बंद करके विश्वास करना. Superstation, अंद विश्वास. किसे ने कुछ कहा, चाहिए वो ठीक है, गलत है. हमने अपनी आखों से देखा नहीं है, नहीं, उसके बारी में सोचा है, लेकिन हमने उस पर विश्वास कर लिया, वो क्या है? Superstations, अंद विश्वास. देखें आपर, चेप्टर नेम है, The Unlucky Face, बारुमा, और पेज नमबर है, 114. Okay, so start this lesson, पहले कुछ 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 दिये हैं, Why do you think the man looks angry? एक यहाँ पर पिक्चर है, कि एक व्यक्ती है, और एक बिल्ली दिखाई दे रही है, और एक कुछ डिबबा है, उसमें कुछ सामान गिर गया है. लगता है, जैसे बिल्ली ने इसे सामान को गिरा दिया है, उसकता है, दूदो, तो व्यक्ती है, वो इसे बिल्ली को बगार आये, इस पर गुस्चा है. वाई डो यू थिंक दा मैन लोक्ष एंगरी, आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि यह व्यक्ती गुस्चे में दिखाई देता है, जैसे इसके चेहरे के भाव दिखाई दे रहे हैं, और जो और दूसरी बिल्ली है, उसने कुछ सामान गिराया लगता है, इससे हमें पता चलता है क यह व्यक्ती गुस्चे में है, एंगरी है, if you are in the man's position, how would you react, यदि आप इस व्यक्ती की सिच्चती में होते हैं, यदि आप इस व्यक्ती की जगह पर होते हैं, how would you react, आप की क्या प्रतिकरिया होती हैं, आप क्या मैसूस करते हैं, क्या करते हैं इसकी जगह, जैसे हैं आप गुस्टा कर रहे हैं बिल्ली पर तो आप क्या करते हैं Have you ever heard about lucky unlucky things क्या आपने कभी भागय साली दुर भागय साली या अच्छी और बुरी चीजों के बारे में सुना है If yes Can you name these lucky and unlucky things actions यदि हाँ तो तुम उनका नाम लिखो नाम बताओ जो lucky हैं सो भागय साली भागय साली चीज़े हमारी लिए अच्छी है भागयवान है अनलकी या जो अच्छी नहीं है दुर भागयवाली है उनके या जो कारिय हैं उनके नाम बताओ नाम लिखो आगे हम स्टोरी हैं शुरू करते हैं इसको Reading There lived a merchant called Hirachan in Delhi देली एक सहर है जो भारत की राजजानी है वहाँ पर एक Hirachan नाम का merchant व्यावपारी रहता है व्यावपारी जो बड़े सतर पर कोई सामान खरीदने या बेचने का काम करता है बड़े सतर पर मतलब बहुत जादा मात्रा में थोग विक रहता जो बहुत जादा मात्रा में या संख्या में वस्तूं की खरीदारी और विकरी करता है उसको व्यापारी कहते है It was said that anyone who saw his face early in the morning would go without food that day It was said anyone उसके बारे में लोग कहते थे कहा जाता है उसके बारे में कि कोई भी उसका चेहरा सुबह में सबसे पहले early in the morning सुबह सबसे पहले उसको देख ले उसके चेहरे को देख ले तो पूरे दिन उसका बिना खाए जाएगा Go without food that कि पूरे दिन उसको खाना नहीं मिलेगा अकबर heard about हेराचंद अकबर जो था राजा था उसने भी हेराचंद के बारे में सुना हेराचंद was asked to see him अकबर ने कहा कि वहें हेराचंद को देखना चाहता है अकबर wanted to know whether the story about हेराचंद was true अकबर ने हेराचंद को देखने के बारे में पूछा कि मैं भी उसको देखूं अकबर जानना चाहता था अकबर wanted to know यह जानना चाहता था wanted second part कि the story about हेराचंद was true कि हेराचंद के बारे में जो कहानी लोग कह रहे हैं जो बातें कह रहे हैं वो सच है या नहीं है the next day अकबर was on his way to the dining room when हेराचंद was brought to him अगले दिन जब अकबर अपनी dining room भोजन कक्स की तरफ जा रहा था जब हेराचंद को उसके सामने लाया गया उसके लिए लाया गया तब अकबर कहा जा रहा था अपनी बोजन के लिए जा रहा था बोजन कक्स की तरफ जहांपर बोजन करते हैं उसको dining room कहते हैं उस रास्ते में था या उस तरफ जा रहा था at the same time a messenger came to see that the queen was ill जब हेराचंद को उसके सामने लाया गया उसी समय एक दूद महाँ पर आता है came to see उसको बताता है अकबर को the queen was ill कि उसकी जो रानी है उसकी पतनी है वो बिमार है अकबर लेफ्ट हेराचंद and spent the whole morning with his sick wife अकबर ने हिराचंद को छोड़ दिया छोड़ने का यहाँ पर मतलब क्या है अकबर हिराचंद से नहीं मिला वहाँ से चला गया and spent the whole morning और पूरी सुबह उसने अपनी बिमार पतनी के साथ बिताई spent second form है spend होता है खर्च करना यहाँ पर है बिताई अपनी पूरी सुबह वह अपनी बिमार पतनी के साथ रहा by the time he turned to the dining room और फिर वह वापिस अपने बोजन कक्स की तरफ लोटने लगा return लोट रहा था या लोटा वापिस आया बोजन के कमने की तरफ his meal was cold उसका खाना ठंडा हो चुका था उसका खाना ठंडा था जबो वह अब भीस अपने बोजन कक्स में आया he ordered a fresh meal तब उसने दोबारा से क्या क्या एक फिर से ताजा खाने का आदेश दिया it took so long to get the meal ready that he began to feel sick took so long जब उसने दोबारा से खाने खाना लाने का आदेश दिया ताजा बोजन तब उसमें इतना ज्यादा समय लग गया कि वह भी अपने आपको बिमार महसूस करने लगा that he began to feel sick उसने में अपने आपको बिमार महसूस करना शुरू कर दिया आगे देखते हैं the royal doctor was sent for तब वहाँ पर शाही डोक्टर जोहून के प्रिवार का डोक्टर था उसको बुलाया गया the doctor said to Akbar doctor ने अकबर को कहा please take rest and do not eat anything for the day कि आप आराम किजी please take rest आराम करें and do not eat anything और कोई भी चीज ने खाएं for the day आज कोई भी चीज ने खाएं this will help the cramps go away this will help इससे जो बुखार है जो प्रेशानी है वो महसोस कर रहे हैं वो चली जाएगी वो जाने में सायता मिलेगी आपको ठीक होने में ओके प्रेशानी है